असलाव अलेकुम और वेलकुम बैक वेल्केट इटू मार यूटीब चैनल कम्पेटर गाइड उमीद करता हूं फैंड्स आप सब खेर्यत से होंगे आज की वीडियो हमें बात करने वाले है कि हम एक्सल के अंदर कॉंट्टेनेट फॉर्मला को किस सरीके से यूज कर सकते हैं कॉंट्री में क्या करता है। किसी दी चीज को कॉंबाइन करना या किसी चीज को जईन करना जो डो अलग अलग स्याप को टैक्स देंवे हों उनको आप कॉंबाइन करना चाहते हैं तो विघ यूज ऑफ ओ, इसल के आप मैंने इक्जैंपल लिए है है जिसमें एक विट्स लास नेम एक ही सेल के अंदर आजा है फुल नेम जो हम लिखते हैं जिस तरीके से ठीक है यह काम हम जो है वो मैंनुवली लिखकर कर रहे होते हैं बट यह हम जो है वो काम विद यूज ऑफ कॉनकेटिनेट फॉर्मुला बहुत ईजीली कर सकते हैं तो आप यहां भी देख रह वालें तो चले आएए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अब मुझे विद यूज ऑफ कॉनकेटिनेट फॉर्मुला फुल निकना है तो मैं किस तरी किसे करूंगा सिंपली मैं लिखूंगा इस इक्वल टू कॉनकेटिनेट टेक्स वन टेक्स वन के इंदर इस वाले साइल को करेंगे नीचे वाले ठीक है अब रैकेट को कर देंगे क्लोस एंटर करेंगे तो यहां पर क्या करेंगा पॉम्बाइं करके लिखे देगा लेकिन इन दूनों टेक्स के दर्मियान चुके हमाई पास स्पेस नहीं है तो हम क्या करेंगे कॉनकेटनेट फॉर्मुला के अंद इन दोनों टेक्स के दर्मियान डबल कोट लगा देंगे स्पेस देकर पॉमा लगाएं एंटर करेंगे तो यह क्या करेगा आपको यहां पे स्पेस के साथ फुल नेम लिखकर देगा इन डबल कोट के बीच में आप कुछ भी लगाना चाहें जैसे आप लगाना चाहते हैं अपर केस में लिखना चाहते हैं Concatinate formula को तो वह कैसे करेंगे इसके लिए इस इक्वल टू लिखना है अपर लिखना है यो डबल पी ए आर ब्रेकेट लगाना है और अपने ने concatinate और वही text को select करेंगे text1 के अंदे इसको select कर ले comma लगाएं और text2 को select कर ले ठीक है लेकिन क्योंके मैं इसमें भी space चाहिए तो हम क्या करेंगे बीच में double quote लगाएंगे space double quote comma और last में हम क्या करेंगे bracket लगा देंगे और enter कर देंगे तो यह देखें इसमें capital letters में दे दिया इसको भी हम auto fill कर लेते हैं इसी चीज़ को lower case में लिखना चाहते हैं तो is equal to lower bracket concatenate और दुबारा वही text को select करें comma लगाएं double quote space double quote comma और अब इस वाले text को select कर ले और bracket को दो दफाब रोज कर दें तो यह आपको lower case में लिखके देदेगा नीचे तक auto fill कर ले तो यह सब आपके पास lower case में आगए और यही चीज़ proper case में चाहिए proper case क्या होता है कि जिसमें आपके दूनों text की first letter जो है वो capital हो ठीक है तो is equal to proper लिखें simply bracket लगाएं concatenate लिखें और text 1 के अंदर इस वाले cell को select कर लें comma लगाएं double quote space double quote comma और दुबारह second text को select कर लें cell को और bracket को close कर दें और इंटर कर लें और नीचे तक auto fill कर दें तो यह आपको सब में देदेगा तो बहुत easy तरीके से concatenate formula को हम use करके किसी भी चीज़ को full name, uppercase, lowercase और proper case में यह आपे लिख सकते हैं ओके concatenate को तो तो और बहतर समझने के लिए मैंने यह आप एक और example आप लोगे लिए prepare करके रखी गए जिसमें मैंने first column में flat numbers लिखे हुए floor number, building का नाम और street name अब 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 अबसी बात है complete address अगर लिखना है और अगर यह चार अलग-अलग text में cell में हो तो हम वो किस तरीके से कर सकते हैं बिल्कुल वैसे करेंगे जो ओपर हमने अब example देखी is equal to concatenate लिखेंगे और text 1 select करेंगे तो मैं इसको select करूँगा, comma लगाँगा अब मैं text 2 को select करने से पहले क्या करूँगा वही double quote लगाँगगे कि मुझे जी space में चाहिए comma highlight अब text 2 तो text 2 के लिए यह select कर दूँगा comma लगाँगगगा, double quote, double quote, comma अब third cell को select करूँगा comma लगाँगा, double quote, space, double quote, comma और last वले cell को select करूँगआ और bracket को कर दूँगा close और enter कर दूँगा yes ठीक है तो इसने क्या किया कि मुझे पूरा complete address लिखकर दे दिया अगर मैं इसको नीचे तो quarter fill करूँ तो देखें सब में मुझे जो है वो complete address जो के अलग अलग cell के अंदर थे एक साथ लिखकर दे दिया तो बहुत आसानी के साथ concatenate formula को यूज़ करके आपनी ये काम कर दिया तो बहुत जबरदस सा formula है आप इसको लाजमन ट्राइ कीजेगा और मुझे बताईएगा कि आप से आपको कितना useful लगाईए ठीक है अमीद करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगगी होगी मिरे चैनल को लाइक कीजेगा सबस्क्राइब कीजेगा अपना ख्याल लगएगा नेक्स लेसन में दुबारा मिलेंगे अलाफिस